सो हेलो गाइज, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हो हमारे साथ youtube चैनल destech. तो आज मैं unboxing करने वाला हूँ samsung की तरफ से आने वाला Samsung Galaxy M31s mobile कैसी है और इसका प्राइसिंग कैसा है, क्या ये वैल्यू फॉर मनी है, तो सारा चीज़ आपको वीडियो में पता चलेगा। तो वीडियो को अंत तक देखना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। और वीडियो शुरू करने से पहले ही मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि इस वीडियो हम लोग टारगेट करते हैं हंड्रेड लाइक्स का, तो जल्दी से जल्दी कंप्लीट करो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सो गाइज़, ये हमारे सामने Samsung Galaxy M thirty one S packaging काफ़ी अच्छी करी हुई है। तो मैं इसे करूँगा फटाफट से unboxing और अंदर दिखाता हूँ पैकेज बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिलता है। तो हमारे सामने है brand new Samsung Galaxy M thirty one S का बॉक्स और मैं इसके साइड साइड में देख लेता हूँ बॉक्स के अंदर क्या क्या मेंशन किया हुआ है। तो ये मेरे पास जो वेरिएंट है वो है six G B RAM and one twenty eight G B storage के साथ। वहीं इसकी दूसरे वेरिएंट की बात करें तो हमें मिलता है एट जी बी रैम और one twenty eight G B storage के साथ। और मैं साइड में देख लेता हूँ यहाँ पर हमें क्वांटिटी में क्या क्या मिलता है, तो फोकस कर ले भाई। तो यहाँ पर देख सकते हो आप लोग, हमें मिलता है वन क्वांटिटी, मतलब यहाँ पर एक mobile phone है, एक एडेप्टर है, वन एक केबल है और एक सिम इजेक्टर पिन भी है और यहाँ पर हमें एक मैनुअल भी मिलता है। तो ये फ़ोन जो है इसका प्राइसिंग देख सकते हो twenty two thousand and nine hundred ninety nine rupees दिया हुआ है। और यहाँ पर मेंशन किया हुआ है मेड इन इंडिया, बट ये मैन्युफैक्चर इन इंडिया है, मेड इन इंडिया इसे आप बिल्कुल बोल नहीं सकते हो। तो चलो अब इसे अनबॉक्स करते हैं। तो यहाँ पर हमें मिलता है एक यूज़र मैनुअल। यूज़र मैनुअल में ही हमें बाहर में एक सिम इजेक्टर पिन मिल जाता है। सिम इजेक्टर पिन का क्वालिटी उतना खास नहीं है, तो यूज़र मैनुअल का हमें कुछ काम तो है नहीं, तो इसे मैं रखता हूँ साइड में और सिम इजेक्टर पिन को भी रखता हूँ साइड में। और यहाँ पर हमारा मेन यूनिट जो फ़ोन है उसे मैं बाहर निकालता हूँ। यहाँ पर एक प्लास्टिक से रैप करा हुआ है, इसे भी रखते हैं हम लोग साइड में और देखते हैं बॉक्स के अंदर और क्या-क्या है। तो यहाँ पर हमें मिलता है एक चार्जर। चार्जर के ऊपर मेंशन करा हुआ है ये शायद फास्ट चार्जर, तो यहाँ पर 25 वाट का हमें फास्ट चार्जर मिल जाता है। सो चार्जर को रखते हैं हम लोग साइड में। और यहाँ पर केबल की बात करें तो केबल हमें मिल जाता है type C to type C cable. तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है रिवर्स चार्जिंग का। सो बॉक्स को रखता हूँ मैं साइड में और हमारा जो मेन यूनिट फ़ोन है मैं उसका जो प्लास्टिक है उसे हटाता हूँ। सो यहाँ पर फ़ोन काफ़ी लाइट वेट है। और वहीं बात करें इसके कैमरे की तो कैमरा जो है एक सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का है, जिसमें एफ वन पॉइंट एट अपर्चर के साथ वाइड एंगल के साथ ये कैमरा मिल जाता है। और वहीं दूसरे कैमरे की बात करें तो यहाँ पर 12 मेगापिक्सल f 2.2 aperture के साथ यहाँ पर अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन आपको मिल रहा है। और वहीं बाकी जो दो कैमरा है वो एक पाँच मेगापिक्सल और दूसरा भी पाँच मेगापिक्सल है। और एपर्चर की बात करें तो यहाँ पर दोनों का एपर्चर 2.4 ही मिल जाता है। और एक हमारा जो कैमरा है वो माइक्रो और दूसरा जो है वो डेप्थ सेंसर पे काम करता है। और एलईडी के साथ साथ आपको पैनोरमा और एचडीआर का भी ऑप्शन यहाँ पर मिल रहा है। तो यहाँ पर बैक में आप लोग देख सकते हो जो samsung की ब्रांडिंग की हुई है, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है यहाँ पर। और बात करें फ्रंट कैमरे की तो फ्रंट कैमरा में आपको 32 मेगापिक्सल के साथ साथ यहाँ पर पंच हॉल कैमरा मिल जाता है। और अपर्चर की बात करें तो एफ़ 2.2 के साथ वाइड एंगल के साथ आपको मिल जाता है। और यहाँ फ्रंट में भी आपको एचडीआर का ऑप्शन मिल जाता है। साइड की बात करें तो यहाँ पर वॉल्यूम रॉकर्स की बटन दिया गया है, उसके जस्ट नीचे आपको मिल जाता है पावर ऑन ऑफ और यहाँ पर साथ में आप फिंगरप्रिंट सेंसर भी यूज़ कर सकते हो। सो यहाँ पर हम लोग करते हैं सिम ट्रे को इजेक्ट और देखते हैं इसमें क्या क्या हमें ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पर आपको मिल जाता है एक मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन और वही पीछे के साइड देखें तो यहाँ पर हमें दो नैनो सिम लगाने का भी ऑप्शन मिल जाता है। सो फ़ोन को करते हैं हम लोग यहाँ पर बूट और देखते हैं कितना वक्त लगता है। तो मुझे इसमें लगा है अप्रॉक्स 40 से 50 सेकंड का वक्त मुझे लग चुका है। बात करें फ़ोन के सॉफ्टवेयर की तो ये Android ten one U I two point zero पे वर्क करता है। तो बात करें फ़ोन के सेंसर की तो यहाँ पर हमें कॉम्पास, प्रॉक्सीमेट, साइरोस, एक्सेलेरोमीटर और साइड में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर का भी ऑप्शन यहाँ पर मिल रहा है। वहीं बात करें नीचे की तो यहाँ पर आप एक 3.5 पॉइंट mm जैक लगा सकते हो और उसके जस्ट बगल में आप अपना जो मोबाइल है चार्ज कर सकते हो। टाइप सी यहाँ पर दिया हुआ है और ये ख़ास बात यह है कि आप रिवर्स चार्ज भी कर सकते हो और बगल में एक माइक और एक स्पीकर दिया हुआ है। तो बात करें यहाँ पर फ़ोन के डिस्प्ले की तो यहाँ पर हमें super AMOLED capacitive touch screen मिल जाता है और वहीं साइज की बात करें तो ये फ़ोन जो है वो 6.5 इंच का है। वही बॉडी रेशियो की बात करें तो approx 86.1 percent screen to body ratio है। तो यहाँ पर हम लोग बात करें रेजोल्यूशन की तो यहाँ पर हमें 1080 eighty into two hundred four pixel का। वही बात करें प्रोटेक्शन की तो यहाँ पर हमें कोरोनिंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन यहाँ पर मिल रहा है। बात करें फ़ोन के बॉडी की तो यहाँ पर हमें जो मटेरियल यूज़ इसमें हुआ है वो ग्लास और प्लास्टिक से मिलकर बना है, लेकिन ये लग रहा है देखने में काफ़ी मेटल का फील दे रहा है, बट ये आप अपने हैंड में लोगे तो ये काफ़ी आपको प्रीमियम फील कराएगा। काफ़ी खूबसूरत कलर भी है, इसमें दो कलर वेरिएंट अवेलेबल है, जैसे कि एक ब्लैक है और एक ब्लू है। और यहाँ पर कहीं साइड वाइड में भी कहीं मेटल का यूज़ नहीं हुआ है। तो ये जो फ़ोन है वो आपके हाथ में काफ़ी हैवी फील कराएगा, क्योंकि इसका जो बैटरी है वो सिक्स थाउजेंड मिली एम्पियर का बैटरी इसमें दिया हुआ है, जिससे कि फ़ोन थोड़ा सा भारी हो चुका है। तो गाइज़ ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और आप इसे खरीदना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप जाकर चेकआउट कर सकते हो।
सो गाइज आशा करते हैं आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया हो तो एक लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। और हाँ, सबसे ज़रूरी बात, अगर आप instagram फॉलो नहीं करते हो तो यहाँ पर हमारा instagram का आईडी आ रहा होगा, आप instagram में भी जाकर फॉलो कर सकते हो। मिलते हैं आप लोग से अगले वीडियो में, तब तक ले बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिए और स्वस्थ रहिए।